श्री शिवास्तुभ्यम दोस्तों, आज पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने अपने चौथे दिन की तर्पण शिव महापुराण कथा में एक बहुत ही विशेष उपाय बताया है, जिसे आप सभी लोगों को ज़रूर करना चाहिए। साथ ही में एक ऐसा नाम भी बताया है जिस नाम का उच्चारण श्राद्ध पक्ष में ज़रूर करना चाहिए। अगर आप श्राद्ध पक्ष में अपने पितरों के लिए कुछ नहीं कर पाए हैं तो बस इस नाम का आपको पाँच बार जाप कर लेना है, आपके पितृ आपसे प्रसन्न हो जाएंगे, उनको जो है कुछ ना कुछ फल ज़रूर मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, साथ ही इस वीडियो को अपनी तरफ से एक शेयर ज़रूर करें ताकि ये वीडियो और लोगों तक पहुंचे और लोगों तक आज की कथा की कुछ जानकारी ज़रूर पहुंचे। तो दोस्तों, सबसे पहला हम उपाय आप लोगों को देते हैं। ये जो उपाय पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने आज बताया है, ये बताया है दोस्तों, स्वधा नाम आपने पहले सुना होगा, किसी ना किसी उपाय में ज़रूर सुना होगा। तो दोस्तों, इसी नाम का ये उपाय है। करना क्या है, आपको एक आखा चावल का दाना लेना है। बस कितना, एक आखा चावल का दाना। इस पितृपक्ष के किसी भी में आप यह उपाय कर सकते हैं, ठीक है। एक आखा है, उस चावल के दानों दाने को लेकर आपको जाना है अपने घर के रसोई घर में, जहां पर आपका पीने का पानी या आरओ वगैरह रखा जाता हो, ठीक है। पीने का पानी जहां पर रखा जाता हो उस जगह पर लेकर जाना है आपको इस एक आखा चावल के दाने को। टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। चावल का दाना लेने के बाद आपको जो है अपने पितरों का स्मरण करना है, ठीक है। उसके बाद आपको स्वधा नाम का स्मरण करना है। या तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि चावल का दाना आप अपने पीने के पानी के पास ले जाकर खड़े हो गए, उसके बाद आपको स्वधा नाम का जो है उच्चारण करना है पांच बार, जैसे कि हम आपको बोलकर बता देते हैं, स्वधा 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 स्वधा। अब इसमें आधा सा है, वा है और धा में आ की मात्रा है। ये पूरा नाम का उच्चारण है स्वधा। तो इस नाम का उच्चारण आपको पांच बार वहीं पर खड़े होकर करना है, अपने पितरों का स्मरण करना है। उसके बाद आपको इस एक चावल के दाने को लेकर जाना है किसी भी शिव मंदिर में। शिव मंदिर में जाकर आपको इस चावल के दाने को समर्पित कर देना है। समर्पित करने से, इस उपाय को करने से आपके पितृदोष समाप्त होता है। मतलब अगर आप कुछ कर भी ना पाए हो अपने पितृदोष के उपाय के लिए, तो अगर आपने ये उपाय इस पितृपक्ष में कर लिया तो आपका पितृदोष समाप्त हो जाएगा। साथ ही में अगर आपको सर्दी होती है या दमे की बीमारी भराती है, दमे की बीमारी है, तो भी आप यह उपाय ज़रूर करें, निश्चित ही आपको इस उपाय करने से फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों, श्राद्ध पक्ष में अगर आप किसी को भोजन ना करा पाए हों, कोई प्रक्रिया नहीं कर पाए हों, तो बस अपने घर में भगवान के स्थान के सामने बैठकर स्वधा नाम का पाँच बार आपको उच्चारण करना है, जिस नाम का उच्चारण आज पंडित प्रदीप मिश्रा जी ने अपनी कथा में भी कई बार पाँच बार कराया है। इससे आपके पितरों को जो है फल मिलता है, वो आपसे खुश होते हैं, आपसे प्रसन्न होते हैं। तो स्वधा नाम का स्मरण पाँच बार ज़रूर करना। इस श्राद्ध पक्ष में, पितृपक्ष में आपको बहुत ही विशेष फल देखने को मिलेगा। तो आपको कोई भी उपाय समझना है तो comment करके पूछ सकते हैं। और क्या आपने ये उपाय को सुना, comment करके ज़रूर बताइएगा। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।